कार्तिक माह में भगवान विष्णु की पूजा आराधना, पवित्र नदियों में स्नान और दान पुण्य करने का विशेष महत्व होता है। कार्तिक माह में कई तरह के बड़े पर्व मनाए जाते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि कार्तिक माह शुरू हो गया है। ऐसे में आप एक महीने कार्तिक के पावन महीने में आप किस प्रकार से स्नान करें, किस प्रकार से दान करें, किस प्रकार से आपको दीपक प्रज्वलित करना है और माता तुलसी की किस प्रकार से पूजा अर्चना करनी है, सब कुछ बताएंगे इस छोटे से वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। 18 अक्टूबर से कार्तिक माह शुरू हो गया है। जैसा कि आप जानते हैं, यह हिंदू पंचांग का आठवां महीना होता है। इस माह के स्वामी कार्तिकेय भगवान होते हैं, जिस कारण इसको कार्तिक महीना कहा जाता है। हिंदू धर्म में कार्तिक महीने का विशेष महत्व है। कार्तिक माह चार महीने तक चलने वाला चतुर्मास का आखिरी महीना होता है। इस महीने देवउठनी एकादशी आती है, जिसमें भगवान विष्णु चार माह की निंद्रा के बाद जागते हैं। भगवान विष्णु के जागने पर सभी तरह के शुभ और मांगलिक कार्य फिर से आरंभ हो जाते हैं। कार्तिक माह में भगवान विष्णु की पूजा आराधना, पवित्र नदियों में स्नान और दान पुण्य करने का विशेष महत्व है। कार्तिक माह में कई तरह के बड़े पर्व मनाए जाते हैं, जिसमें करवा चौथ, Dhanteras, नरक चतुर्दशी, दिवाली, भैया दूज, छठ, देवउठनी एकादशी और तुलसी विवाह जैसे व्रत त्योहार खास होते हैं। पूरे कार्तिक माह में दीपदान करने का विशेष महत्व होता है। आइए जानते हैं कार्तिक माह आखिरकार क्यों इतना खास है, कब से कब तक रहेगा कार्तिक मास। चलिए इस पर हम पहले प्रकाश डालते हैं। वैदिक पंचांग के अनुसार स्नान, ध्यान और दीपदान का महीना कार्तिक कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा से आरंभ हो जाता है, जो कार्तिक पूर्णिमा तक चलता है। फिर इसके बाद साल के बाकी महीने मार्गशीर्ष, पौष, महा और फागुन आता है। चैत का महीना हिंदी कैलेंडर का पहला महीना होता है। इस वर्ष कार्तिक माह 18 अक्टूबर से आरंभ हो रहा है और 15 नवंबर को खत्म होगा। चलिए अब जानते हैं कार्तिक माह का महत्व। कार्तिक माह का बहुत महत्व होता है। पूजा पाठ, धर्म कर्म, ध्यान, मांगलिक कार्यों के लिए विशेष होता है। कार्तिक का महीना चतुर्मास का आखिरी महीना होता है। इस माह में भगवान विष्णु चार महीने की योग निंद्रा से जागते हैं। भगवान हरि जिस दिन योग निंद्रा से जागते हैं उस दिन को देवोत्थान एकादशी या देवउठनी एकादशी से जाना जाता है। कार्तिक माह में भगवान विष्णु और तुलसी माता की पूजा गंगा स्नान, दीप दान का विशेष महत्व होता है। इस माह में स्नान और दान करने से शुभ फलों में कई गुण गुणों की बढ़ोतरी होती है। वहीं ज्योतिष दृष्टि से इस माह में सभी को प्रकाश देने वाले सूर्य देव अपनी नीच राशि तुला में रहते हैं, जिसके कारण वातावरण में प्रकाश का क्षय होता है और नकारात्मक ऊर्जा में वृद्धि होती है, जिस कारण से इस माह दीप जलाने से नकारात्मक ऊर्जा में कमी आती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। पुराणों के अनुसार इस माह में भगवान विष्णु नारायण रूप में जल में निवास करते हैं, इसलिए कार्तिक कृष्ण प्रतिपदा से लेकर कार्तिक पूर्णिमा तक नियमित सूर्योदय से पहले नदी या तालाब में स्नान से अच्छे पुण्य की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार जो मनुष्य कार्तिक मास में प्रतिदिन गीता का पाठ करता है उसे अनंत पुण्यों की प्राप्ति होती है। चलिए अब जानते हैं कार्तिक माह में क्या करें और किस प्रकार करें। कार्तिक माह के दौरान हर दिन गंगा स्नान, दान और दीपदान करने से कई गुने शुभ फल आपको प्राप्त होते हैं। कार्तिक महीने में तुलसी की विधि विधान के साथ सुबह और शाम को पूजा और दीपक जरूर अर्पित करना चाहिए। कार्तिक माह में पवित्र नदियों के तट पर या तालाब आदि में दीपक जरूर जलाना चाहिए। कार्तिक माह में प्रतिदिन गीता का पाठ करने से अनंत पुण्यों को प्राप्ति होती है। भगवान श्री कृष्ण को कार्तिक का महीना सभी महीनों से अति प्रिय होता है। जो व्यक्ति इस माह में अन्नदान, दीपदान करता है उस पर कुबेर जी की कृपा होती है। भक्तजनों, अब जानते हैं कार्तिक माह में स्नान कैसे करना चाहिए। कार्तिक माह में सूर्योदय से पहले उठकर पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। इससे साधक के सभी पुण्य पाप धुल जाते हैं और उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। कार्तिक माह में तुलसी पूजन का विशेष महत्व है। ऐसे में रोजाना तुलसी के नीचे दीपक लगाएं और उसकी परिक्रमा करें। चलिए अब जानते हैं तुलसी जी की पूजा कैसे करें। कार्तिक माह में तुलसी जी की पूजा और किन बातों का ध्यान रखें, चलिए जान लेते हैं। हर रोज ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करने के बाद जल चढ़ाएं। जल चढ़ाते वक्त महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धनी आदि व्याधि हरा नित्य तुलसी त्वयं नमस्तुते मंत्र का जाप करें। इस प्रकार आपको तुलसी मैया की पूजा करनी है और मंत्र करना है। यदि संभव हो तो जल के साथ गाय का कच्चा दूध भी अर्पित करें तुलसी के पेड़ में। कार्तिक माह के दौरान प्रतिदिन शाम को घी का दीपक जलाएं। ऐसी मान्यता है कि जो लोग सच्चे मन से तुलसी की पूजा करते हैं उन पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती हैं और उन्हें कभी भी किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती है। इस प्रकार आप कार्तिक महीने में माँ तुलसी की पूजा अर्चना कर सकते हैं। अब चलिए जानते हैं कि।
कार्तिक माह में नहाने वाले को क्या नहीं खाना चाहिए? कार्तिक महीने में उड़द, मूंग, मसूर, चना, मटर, राई खाना भी वर्जित बताया गया है। कार्तिक मास के पवित्र महीने में मांसाहार का सेवन नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि कार्तिक के महीने में भगवान विष्णु जल में निवास करते हैं। ऐसे में भूलकर भी मछली या फिर अन्य प्रकार की तामसिक चीज़ों का सेवन से बचना चाहिए। इस प्रकार से आप घर पर तुलसी जी की पूजा कर कार्तिक माह के नियम को जान सकते हैं, पूजा अर्चना कर सकते हैं। इस माह में रोजाना श्री हरि और माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करनी चाहिए, तुलसी के पौधे की उपासना करनी चाहिए, साथ ही साथ सुबह शाम देसी घी का दीपक जलाना चाहिए। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। मिलते हैं किसी विशेष वीडियो की जानकारी के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।